हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू माई चैनल तिकरू मैं हूं गवरो और आज मैं कंपर जंग करने वाला हूं तो रिवी में सबसे पहले बात करेंगे सीपी परफॉर्मल्स की तो डिमेंसरी टेन एक इसको 57 देखने को मिलेगा हूं हीलियो का जो स्कोर है वह 40 देखने को मिलता है में साहब पर हीलियो भी आपको काफी तगड़ा प्रॉस्टर देखने को मिल जाएगा अपने सेंगमेंट कि ऐसे बात किया तो डिमेंसरी टेन देखने को मिलेगा में हीलियो गभाशर्टी साहथ यहां पर दोनों से यहां थो यहां है है कि हीलियो की से तोड़ा वीक तो है जैकिन अगर आप बजट की बात करेंगे तो एधिम्मेंसरी आपको सथा 1930 की अनितिक Corporemaryarks यहां पर बात करेंगे बैटरी लाइफ की तो डिमेसरी टेनेटी एटी-फोर करता है में हीलियो जी नाइटी-नाइटी-एटी-एटी-एटी-फोर स्कोर करेंगा हीलियो जी नाइटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी-एटी- लोग हो जाएं तो कुछ लोग हो जाए तो हाँ पर आपको अपडेट देता रहूंगा जैसे कुछ अपडेट हुआ प्रोस्टर की इंफर्मेशन लेटेड तो बात किग यहां पर आप अब ऑक रेक्चर की तो दोनों प्रॉस् lies ओक्टकोन प्रॉस्टर अडीमिल जाते हैं यहां पर दिमेंटरे में 2..2.3 GHzकला कौक्ट इंडीक्ट मेलेगा उब क्सक्राइस वाइस तो Helio जो है थोड़ा वीक है जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया दिमेंसेडी बेटर है तो फ्रिक्वेंसी बाइस भी दिमेंसेडी बेटर देखने मिला है फैबरिकेसन लेकिन दोनों का सेम है 6 निमेंटर टेक्नलोजी के साथ है अब यहां पे बात किया है दोनों 950 MHz के साथ आता है जबकि Helio भी यहीं के आएगा 700-900 यह भी आ सकता है इसका स्कोर कहीं मिला ही नहीं अपर फ्लोडिंग पॉइंट्स की बात किया तो फ्लोडिंग पॉइंट्स में लगबग आपको 700 प्लस देखने को मिलेगा जबकि Helio का मान के जलिए आपको 400-500 दिमेंसरी में HDR Ultra का मिलेगा जबकि Helio HD High एंपर Codimol की बात किया तो Mac Prime 4D का मिलेगा जबकि Helio में 40 मान के चलिए और Graphics की बात किया तो Dimensity में Medium High का सबोर बिलता है बात किया तो Dimensity 1080 with EMC 5.1 and UFS 3.1 and Helio UFS 2.2 का माक्सम सपोर्ट कर सकता है अगली बात करेंगे Connectivity की तो Connectivity में हाँ पे Dimensity 5G processor देखने को मिलेगा जबकि Helio 4G processor है में यहाँ पे processor आपको और भी सचसा देखने को मिल जाएगा क्योंकि 4G processor है तो इतना चार्ज नहीं लगेगा बाकि यहाँ वीडियो Caption, Video Playback भी इतना सभी support नहीं है 2K at 30PS का support है जबकि Snapdragon 680 and 695 से तो better है यहाँ पे LTE-Cat की वास करेंगा तो Dimensity में LTE-Cat 18 का support है है हेलियो में LTE-Cat 13 का Bluetooth में दो नहीं processor Bluetooth 5.2 है तो अब यहाँ पे बताया जाएक कौन सा choose करना चाहिए Dimensity A1080 आपको performance-wise better मिल जाएगा camera is better मिल जाएगा gaming support में भी better मिल जाएगा तो आपको यह लेना चाहिए क्योंकि इसमें 5G भी है and better LTE के मतलब better connection आपको भी मिल जाएगा लेकिन अगर आपको budget कम है आप Dimensity A1080 अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो Dimensity Helio G99 एक better processor है इसमें Quartex 76 मिल जाता है बाकी camera भी support सही है snapdragon 680 से तो better बन जाएगा और बाकी इसके G-series वाले से भी better है क्योंकि 6nm टेकलोजिक साथ है तो battery काफी बचा लेता है वीडियो पसंदा है तो लाइक सब्स्राइब करना बिल्गूल मत बुलेगा थैंक्स पर वाचिंग